Hello dear students, welcome at my YouTube channel. आज हम कक्षा छः सात की गणित की कार्यपुस्तिका में कार्यपत्रक 28 हल करेंगे। बाकी के कार्यपत्रकों के हल से संबंधित वीडियो आपको चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, वहां से आप देख सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। कार्यपत्रक 28 में दक्षता है तीन अंकों तक की संख्याओं के गुणा की समझ विकसित कर पाना, यानी तीन अंकों तक की गुणा, तीन अंकों तक की संख्या के गुणा करना सीखेंगे इस कार्यपत्रक में। पहला खंड क का खंड ख से मिलान कीजिए। इसमें खंड क में है 512 गुणा शून्य, कितनी भी बड़ी संख्या हो उसको शून्य से गुणा करेंगे तो शून्य ही आएगा उसका उत्तर, तो ये शून्य आ गया, इसको गुणा किया था। दूसरा है 312 गुणा दस, दस से गुणा हो रहा तो 312 के आगे एक शून्य लग जाएगी, ये रहा। अगला है 312 गुणा सौ, सौ से गुणा करेंगे 312 को तो दो शून्य लग जाएंगे, ये रहा। अगला है 512 गुणा सौ, तो 512 के आगे दो शून्य लग जाएंगे, 512 इक्यावन हजार दो सौ। दूसरा है हल कीजिए तीन सौ चौवन गुणा चौदह, इसको गुणा करना तीन सौ चौवन को चौदह से, यहाँ इस तरीके से लिख लिया। अब इनको गुणा करेंगे, चौदह को लिख दिया दस प्लस चार, दस प्लस चार लिख सकते हैं। पहले तीन सौ चौवन को चार से गुणा करेंगे, ये देखो तीन सौ चौवन को चार से गुणा करेंगे, इस रो में लिखेंगे। दूसरा तीन सौ चौवन को चार से कर दिया तो दस से करेंगे, वन जीरो, तो तीन सौ चौवन को दस से करेंगे, इस लाइन में लिखेंगे, फिर इनको जोड़ देंगे। अब देखो चार चौक सोलह, सोलह का छः हासिल की एक, पाँच चौक बीस और एक इक्कीस, हासिल की दो, चार तीन बारह और दो चौदह, ये लिख दिया। अब दस से गुणा करेंगे तो ये सबसे पहले यहाँ शून्य, अब एक से गुणा करेंगे चार को तो चार, पाँच को करेंगे एक से तो पाँच, तीन को करेंगे एक से तो तीन। अब इनको जोड़ देंगे, छः, चार और एक पाँच, पाँच और चार नौ, तीन और एक चार। इसी तरीके से ये दूसरा करेंगे एक सौ तेईस, देखो इसको यहाँ लिख देंगे चार हजार नौ सौ छप्पन। एक सौ तेईस को चार सौ से गुणा करेंगे तो एक सौ तेईस गुणा चार सौ, इस तरीके से लिख लिया। अब चार सौ को क्या लिखेंगे, चार सौ को क्या लिख सकते हैं, चार सौ प्लस शून्य प्लस शून्य। अब देखो एक सौ तेईस को पहले इस एक सौ तेईस को पहले इस शून्य से गुणा करेंगे, इसमें लिखेंगे। अब देखो शून्य से गुणा करेंगे तो शून्य को तीन से शून्य, शून्य को दो से शून्य, शून्य को एक से शून्य। अब दूसरे में एक सौ तेईस को शून्य शून्य डबल शून्य से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, एक तो सबसे पहले अपन चाहे तो यहाँ शून्य लिख सकते हैं या अपन गुणा का निशान भी लगा सकते हैं। नॉर्मली गुणा का निशान लगाते हैं। अगला है शून्य को तीन से गुणा करेंगे शून्य, दो से करेंगे शून्य और दो, एक से करेंगे तो भी शून्य। अब यहाँ क्या है, किससे गुणा करेंगे एक सौ तेईस को चार से, चार मतलब चार सौ से। अब देखो यहाँ दो को कर लिया तो दो जगह ये गुणा का निशान लगा दिया, चाहे तो शून्य लगा लें चाहे ये लगा दें। चार को तीन से करेंगे चार तीन बारह का दो हासिल की एक, चार दूनी आठ और एक नौ, चार एकम चार। अब देखो शून्य शून्य दो नौ चार ये जोड़ दिया। अगला है तीसरा सवाल, हल कीजिए पिचासी गुणा, इसको यहाँ लिख देंगे। अगला है हल कीजिए पिचासी गुणा बारह, तो इसको इस तरीके से लिख लिया पिचासी गुणा बारह। पिचासी को पहले दो से गुणा करेंगे, दो से मतलब बारह को लिख लिया दस प्लस दो, और अब पिचासी को पहले दो से गुणा करेंगे इस लाइन में, फिर पिचासी को दस से गुणा करेंगे इसमें। तो देखो दो पाँच दूनी दस की शून्य हासिल की एक, आठ दूनी सोलह और एक सत्रह, यहाँ लगा ली शून्य या गुणा का निशान। अब एक से गुणा करेंगे पाँच को तो पाँच, आठ से करेंगे तो आठ को आठ। अब इनको जोड़ेंगे शून्य, सात और पाँच बारह का दो, हासिल की एक, आठ और एक नौ और एक हासिल की दस, एक हज़ार बीस। अगला है दो सौ चौंतीस गुणा दो सौ पाँच, दो सौ चौंतीस गुणा दो सौ पाँच लिख लिया इसको, दो सौ पाँच को लिख देंगे दो सौ प्लस शून्य प्लस पाँच। अब दो सौ चौंतीस को पहले पाँच से गुणा करेंगे, फिर दो सौ चौंतीस को शून्य शून्य से गुणा करेंगे और फिर दो सौ चौंतीस को दो सौ से गुणा करेंगे।
पाँच से पाँच चौक बीस की शून्य हासिल की दो, पाँच तीन पंद्रह और दो सत्रह को सात हासिल की एक, पाँच दूनी दस और एक ग्यारह। यहाँ शून्य से चार को करेंगे शून्य, तीन से करेंगे शून्य को शून्य, शून्य को दो से करेंगे शून्य। अब दो को चार से आठ, तीन दूनी छः, दो दूनी चार, इनको जोड़ देंगे आठ और एक नौ, छः और एक सात, चार। अगला है चौथा सवाल, राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय लसाड़िया में एक छात्र का शुल्क दो सौ पैंसठ रुपये है। विद्यालय में अध्ययनरत एक सौ बासठ छात्रों का कुल शुल्क ज्ञात कीजिए। कुल शुल्क बराबर एक छात्र का दो सौ पैंसठ रुपये और कुल छात्र हैं एक सौ बासठ, तो सबका कितना शुल्क होगा? तो एक सौ बासठ को गुणा कर देंगे दो सौ पैंसठ से और इसको गुणा करते हैं दो सौ पैंसठ गुणा एक सौ बासठ, पाँच दूनी दस की शून्य हासिल की एक, छः दूनी बारह और एक हासिल की तेरह, हासिल फिर हासिल की एक, दो दूनी चार और एक पाँच, छः को पाँच से गुणा करें छः पंजे तीस की शून्य हासिल की तीन, छः को छः से छत्तीस और तीन हासिल की उनतालीस, फिर हासिल की तीन, छः दूनी बारह और तीन पंद्रह, फिर एक से गुणा करेंगे पाँच को पाँच, छः को एक से करेंगे छः, दो को एक से करेंगे दो, इनको जोड़ देंगे शून्य तीन पाँच और नौ चौदह, चौदह और पाँच उन्नीस का नौ हासिल की एक, पाँच और छः ग्यारह और एक हासिल की बारह का दो, फिर हासिल की एक, दो और एक तीन और एक हासिल वाली चार, बयालीस हज़ार नौ सौ तीस, बयालीस हज़ार नौ सौ तीस रुपये।